प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आखिरकार अपना वादा निभाया। 2 नवंबर को विजय संकल्प सभा में प्रधानमंत्री को कांकेर की स्कूली छात्रा आकांक्षा ठाकुर ने एक स्केच भेंट किया था। उसी दौरान प्रधानमंत्री ने उसे पत्र लिखने का वादा किया था, जिसके बाद अब प्रधानमंत्री मोदी ने आकांक्षा ठाकुर को पत्र लिखा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आकांक्षा ठाकुर को अपने पत्र में कहा कि प्रिय आकांक्षा, शुभाशीष और आशीर्वाद। कांकेर के कार्यक्रम में आप जो स्केच मेरे लिए लेकर आई थी वह मुझ तक पहुँच गया है। इस स्नेहपूर्ण अभिव्यक्ति के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भारत की बेटियाँ यहाँ इस देश की उज्जवल भविष्य है। आप सभी से मिलने वाला स्नेह और अपनापन राष्ट्र की सेवा में मेरी ताकत है। हमारी बेटियों के लिए एक स्वस्थ, सुरक्षित और सुविधाओं से युक्त राष्ट्र का निर्माण ही हमारा लक्ष्य है। 2 नवंबर को जब प्रधानमंत्री चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे, उस दौरान उनकी नजर पास में ही खड़ी स्कूली छात्र आकांक्षा पर पड़ी। तब उन्होंने उसे पत्र लिखने की बात कही थी और उसे बैठ जाने को कहा था।
बेटी, मैंने तुम्हारी ये तस्वीर देखी है, तुम इतना बढ़िया काम करके लाई हो, मैं तुम्हें आशीर्वाद देता हूँ, लेकिन बेटी थक जाओगी, तुम कब से खड़ी हो। ये पुलिस के जवानों से मैं कहता हूँ, वो तस्वीर बेटी देना चाहती हो तो ले लीजिए और मैं मुझे जरूर पहुँच जाएगी। हाँ, thank you बेटा, thank you, बहुत बढ़िया काम किया तुमने। और तुम्हारा पता उसमें लिख देना, मैं जरूर तुझे चिट्ठी लिखूँगा।
गौरतलब है कि 2 नवंबर को कांकेर में चुनावी सभा में शहर के सुभाष नगर में रहने वाले दिनेश ठाकुर ने अपनी 10 साल की बिटिया आकांक्षा ठाकुर को लेकर आए थे। यहाँ आकांक्षा ठाकुर पीएम मोदी का स्केच लेकर आई थी। स्केच को देखकर पीएम मोदी ने उनकी तारीफ की और कहा कि वो जरूर उन्हें चिट्ठी लिखेंगे।